नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती संस्कृति आईएएस प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। साथियों, चुनावी दंगल के इस कार्यक्रम में हमने बहुत सारे मुद्दे देख लिए। हमने देख लिया कि चुनाव आयोग किस तरह से काम करती है, चुनाव कैसे संपन्न कराया जाता है, निर्दलीय उम्मीदवार कौन होते हैं। हमने यह भी देख लिया कि राजनीतिक पार्टी कैसे बनता है, ठीक है। इन सब चीजों के बाद अब हम यहां तक पहुंच चुके हैं कि जब पार्टी वगैरह बन गया या आप निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ने के लिए तैयार हो गए तो आपके पास कुछ चुनाव चिन्ह तो होना चाहिए ना। चुनाव चिन्ह कहने का मतलब है प्रतीक, सिंबल। जैसे कि आप देखते होंगे, उदाहरण के लिए मैं बताऊं तो यहां पर देख रहे हैं कमल का फूल है, तो बीजेपी का यह है। अब कई बार क्या है कि आपने सिर्फ कमल का फूल देखा, देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हैं, यहां पर भी स्टेज पे कमल का फूल लगा हुआ, खिलता हुआ कमल का फूल इनके हाथ में भी है, तो इन्होंने कुछ भी नहीं कहा, कुछ नहीं बोला, आपने इनका चेहरा भी नहीं देखा, लेकिन आपने देखा कि इनके हाथ में कमल का फूल है तो आप समझ जाएंगे अच्छा बीजेपी की बात की गई है। मामला समझ में आ रहा है। इसी तरह यहां पर देखिए ये पंजा छाप आपको दिख रहा है, हाथ ऐसे दिखा दिया तो आप समझ गए अच्छा ये कांग्रेस की बात की जा रही है। यहां पर झाड़ू दिख गया तो आप समझेंगे आम आदमी पार्टी की बात की गई है, ठीक है, बीएसपी की बात की गई है। तो यहां पर जो है सीपीआईएम की बात की गई। तो कुल मिलाकर के जो भी मेरा यहां आपको मोटे तौर पे यह बताना है कि क्या हो कि यदि हम राजनीतिक पार्टी का नाम ना जाने, कई बार मतदाता है ना पार्टी का नाम नहीं जानते हैं और सिंबल जानते हैं, ठीक है, तो सिंबल ही कई बार फेमस हो जाता है। कई बार जो संगीत बनता है ना, चुनावी गीत वगैरह बनता है, तो यही है कि कमल खिलाएंगे या फिर झाड़ू चलाएंगे, इस तरह की चीजें आती है। तो फिर ये जो कमल है कैसे मिल गया होगा? ये कमल जो यहाँ प्रधानमंत्री के हाथ में दिख रहे हैं, आखिर क्यों? इसके जगह पे ये आम आदमी पार्टी का झाड़ू भी तो उठा सकते थे और अरविंद केजरीवाल कमल भी तो उठा सकते थे। फिर क्या ऐसा होता है, किस तरह से इनको दिया जाता है? और चलिए ये तो पार्टी की बात हो गई, लेकिन एक प्रश्न तो यहां भी उठता है कि आप कहेंगे सर पिछले कार्यक्रम में आपने बताया था कि निर्दलीय उम्मीदवार बनके भी मैं चुनाव लड़ सकता हूं। अब देखिए लोकसभा चुनाव जारी है और मैं नामांकन भरने जा रहा हूं, मुझे निर्दलीय उम्मीदवार बनकर के लड़ना है, किसी पार्टी ने तो टिकट दिया नहीं, तो मुझे ये बताइए कि अब चुनाव चिन्ह कहां से मैं लाऊं, ये कैसे होगा? वहां तो चुनाव चिन्ह के आधार पर वोटिंग होगी। तो इस लेक्चर में हम यही सब बात करने वाले हैं। मतलब ये जो पूरा चुनावी दंगल कार्यक्रम हमारा चलने वाला है, जब तक लोकसभा चुनाव चलेगा तब तक हमारा ये कार्यक्रम चलेगा, ठीक है। और इसमें हम भारतीय राजनीति की जो चुनाव से संबंधित मुद्दे हैं ना, उसको बहुत आसान भाषा में, बहुत प्यार से, बातचीत के अंदाज में सभी बातों को बहुत आसानी से समझने वाले हैं। तो अब मैं यहां आपको लेकर के आ गया हूं कि यदि आप लोकसभा चुनाव लड़ने वाले हैं, किसी पार्टी के तरफ से है तो ठीक है, उस पार्टी को कैसे चुनाव चिन्ह मिलेगा, कोई प्रतीक कैसे मिलेगा, या आप निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में लड़ने वाले हैं तो फिर आपको कैसे मिलेगा। पार्टी में भी होता है, मान्यता प्राप्त पार्टी हो गया, पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त पार्टी हो गया, क्षेत्रीय पार्टी हो गया, राष्ट्रीय पार्टी हो गया, अब अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग पार्टियां हैं, तो इन सब चीज को लेकर के क्या चुनाव आयोग को कंफ्यूजन नहीं होता है कि भैया इतना चुनाव चिन्ह कहां से लाए? तो इन सब चीजों पर जरा हम देखते हैं, इसके तकनीकी पहलू को देखना पड़ेगा। अब चूंकि इसमें बड़ी कानून की बातें हैं कुछ, तो इसलिए शब्दशः हमें चलना पड़ेगा, ठीक है। चलिए तो देखते हैं यहाँ चुनाव चिन्ह आवंटन प्रक्रिया, यहां से चलते हैं। देखिए यहाँ क्या होता है कि निर्वाचन आयोग द्वारा निर्वाचन प्रतीक आरक्षण एवं आवंटन आदेश 1968 के तहत ये सारा काम किया जाता है। तो एक तो इंपॉर्टेंट फैक्ट आपके लिए ये हो गया, यानी कि अगर आप जानना चाहते हैं कि ये काम कैसे होता है तो यहां पर एक बात समझना होगा कि चुनाव आयोग के द्वारा ही ये सारा काम किया जाता है, ठीक है। तो एक चीज तो हमारे पास आ गया कि अच्छा ये सारा काम जो है चुनाव आयोग के द्वारा होगा, तो हमें क्या करना पड़ेगा, चुनाव आयोग के दरवाजे पर चलना पड़ेगा। और चुनाव आयोग क्या मनमाने ढंग से ये काम करेगी? नहीं। चुनाव आयोग कैसे करेगी? तो इसके तहत करेगी। ये जो मामला है, ये जो कानून है, इसके तहत ये मामला किया जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, चुनाव चिन्ह की स्थिति देखते हैं। तो क्या चुनाव चिन्ह का भी प्रकार होता है? जैसे मैंने पार्टी का प्रकार बताया आपसे, मैंने कहा कि मान्यता प्राप्त पार्टी होगा, पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त पार्टी होगा। मान्यता प्राप्त में भी मैंने कहा कि दो अलग अलग हो जाएंगे, राष्ट्रीय पार्टी हो जाएगा और क्षेत्रीय या राज्य की पार्टी हो जाएगी। तो आप कहेंगे क्या चुनाव चिन्ह भी अलग अलग हो सकता है? देखिए चुनाव चिन्ह जो है यह भी दो प्रकार के होता है। कैसे दो प्रकार का? तो एक तो हो जाएगा आरक्षित चुनाव चिन्ह और एक हो जाएगा स्वतंत्र चुनाव चिन्ह। अब यहां फिर से कंफ्यूजन क्रिएट हो गया आपके लिए। आप कहेंगे अब इसमें क्या मसला है, तो बारी बारी से देख लेते हैं। सबसे पहले समझ लेते हैं आरक्षित चुनाव चिन्ह यानी कि रिजर्व है। शब्दों से ही समझने की कोशिश कीजिए, आप आसानी से समझ जाएंगे। आरक्षित चुनाव चिन्ह क्या? देखिए किसी राष्ट्रीय राजनीतिक दल या क्षेत्रीय दल के लिए आरक्षित होते हैं। कहने का मतलब है, जैसे मैंने यहां आपको बताया कि ये बीजेपी का कमल का फूल है या कांग्रेस का ये हाथ का छाप है, ठीक है, तो ये राष्ट्रीय पार्टी है। और देखिए यहां आम आदमी पार्टी भी आपको राष्ट्रीय पार्टी दिखेंगे, यहां सीपीआई एम भी आपको राष्ट्रीय पार्टी के रूप में दिखेगा, बीएसपी भी राष्ट्रीय पार्टी के रूप में दिखेगा, ठीक है। तो यहां पर जैसे देखिए टीएमसी, अब टीएमसी तृणमूल कांग्रेस, तो ये टीएमसी क्या राष्ट्रीय पार्टी अभी है? जवाब है नहीं। मैंने आपको बताया था कि भारत में अभी केवल छह ही राष्ट्रीय पार्टी है, उसमें मैंने आपको बताया था कि टीएमसी उसमें नहीं है। टीएमसी कैसी पार्टी है? यह क्षेत्रीय पार्टी है, ठीक है, यह क्षेत्रीय पार्टी हो जाएगा, रीजनल पार्टी हो जाएगा। तो आप यहां पर यही बात आपको समझना है कि यही बातें कहा गया है कि क्षेत्रीय दल के लिए आरक्षित है या राष्ट्रीय दल के आरक्षित है। कोई भी चुनाव चिन्ह है जो ऑलरेडी आरक्षित है, जैसे कमल का फूल बीजेपी के लिए आरक्षित है, जैसे आम आदमी पार्टी के लिए झाड़ू का आरक्षित है, यहां पर टीएमसी के लिए ये दिख रहा है फूलपत्ती, ये सब आरक्षित है, हाथ ये आरक्षित है। तो यहां पर यही बातें कहा गया है कि दोनों दल के लिए हो सकता है, राष्ट्रीय दल के लिए भी हो सकता है, क्षेत्रीय दल के लिए, पहले से ही रिजर्व्ड है, ठीक है। अब इस पर भी कुछ बातें हैं। देश भर में इन चुनाव चिन्हों पर संबंधित पार्टी का एकाधिकार रहता है।
अब जैसे कि कमल का फूल है, अब आप सोच लीजिए, लोग ये सोचते होंगे कि चलो कमल के फूल पे ना वोट बहुत ज्यादा ईवीएम में पड़ रहा है, तो मैं भी अपना कोई उम्मीदवार सोच ले, आ, मान सकते हैं कि उसे निर्दलीय उम्मीदवार लड़ रहा है, तो वो सोचे कि मैं निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में लड़ूंगा और मेरा जो चुनाव चिन्ह होगा वह मैं कमल का फूल ही रखूंगा, क्योंकि आजकल कमल का फूल ही चल रहा है, ठीक है, तो मेरे पास भी यही चुनाव चिन्ह होना चाहिए। और चुनाव आयोग के पास वो पहुंच गया कि मैं कुछ नहीं जानता हूं, मुझे आप कमल का फूल ही दे दीजिए, मुझे आजकल लग रहा है कि यही मामला चल रहा है और हर जगह हर चुनाव में तो यही खिल रहा है, तो मेरे पास भी रहेगा तो मैं जीत जाऊंगा। तो फिर चुनाव आयोग क्या करेगी? चुनाव आयोग कोई पक्षपात भी तो नहीं कर सकती है, तो चुनाव आयोग इसी कानून के तहत सारी बातें उसे प्यार से समझा देगी उस कैंडिडेट को कि देखिए नेताजी मामला क्या है। कहेगी कि देखिए ये जो मामला ये कानून कहता है ना, ये आरक्षित चुनाव चिन्ह के बारे में कहता है, और आरक्षित चुनाव चिन्ह के बारे में हमें ये कानून पहले से बता दिया गया है कि भैया आपको ये किन किन लोगों को देना है। कोई भी राष्ट्रीय पार्टी है या क्षेत्रीय पार्टी है जिनके जिनको हमने ये पहले से दे दिया है और ये राष्ट्रीय पार्टी है और क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा प्राप्त है इन्हें, तो ये मान्यता प्राप्त पार्टी है, तो इनको जो चुनाव चिन्ह हमने दे दिया है उस चुनाव चिन्ह पर इनका एकाधिकार है, मोनोपोली इनका हो जाएगा, यही लड़ सकते हैं, कोई दूसरा व्यक्ति या कोई दूसरा पार्टी उस चुनाव चिन्ह का इस्तेमाल नहीं कर सकता है। अब राष्ट्रीय पार्टी है तो राष्ट्रीय पार्टी क्या होगा, पूरे देश में ऐसा कर सकती है। कमल का फूल पूरे देश में किसी को नहीं मिलेगा, समझ रहे हैं, झाड़ू अब पूरे देश में किसी को नहीं मिलेगा, मतलब जब तक ये राष्ट्रीय पार्टी रहती है, कल कोई राष्ट्रीय पार्टी ना हो तो कोई बात नहीं, फिर देखा जाएगा। और क्षेत्रीय दल अगर है, राज्य स्तरीय दल, तो उस राज्य के अंतर्गत मैं आपको बताऊंगा उदाहरण के साथ, शिवसेना और झारखंड मुक्ति मोर्चा दोनों का तीर धनुष है, ठीक है, तो किस तरह से अभी शिवसेना को तीर धनुष दिया गया ना, तो उसको लेकर के हम चर्चा करेंगे कि क्षेत्रीय पार्टियों में कैसे ही अलग अलग हो जाता है। तो पहली बात तो हो गया कि चुनाव चिन्हों पर संबंधित पार्टी का एकाधिकार रहता है, यह मसला क्लियर हो गया। राष्ट्रीय दलों को पूरे देश में और क्षेत्रीय दलों को पूरे राज्य में इसका प्रयोग करने का अधिकार दिया गया है, उस पर इसका एकाधिकार रहेगा। चलिए, निर्वाचन आयोग के पास स्वतंत्र चिन्हों की भी सूची होती है। तो यहां तो हमने देख लिया, नेताजी को ये चुनाव आयोग समझाएगी कि आरक्षित चुनाव चिन्ह तो आपको नहीं मिल सकता, ठीक है, क्योंकि आप राष्ट्रीय पार्टी भी नहीं हैं और आप क्षेत्रीय पार्टी भी नहीं है, मान्यता प्राप्त पार्टी नहीं है। तो फिर ये कहेगा लेकिन देखिए मैं तो इलेक्शन लड़ रहा हूं, चलिए कमल का फूल ही नहीं, अब निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में लड़ रहा हूं, कुछ तो दीजिए, तभी तो लोग वोट देंगे, ईवीएम पे तभी तो वो आएगा हमारा चुनाव चिन्ह। तो उन्होंने कहा हाँ एक व्यवस्था आपके लिए है, आपको निराश होकर के जाने की आवश्यकता नहीं, आप चुनाव लड़िए, आपका ये लोकतांत्रिक अधिकार है। तो उन्होंने कहा कि जल्दी बताइए क्या व्यवस्था है। तो उन्होंने कहा देखिए एक है स्वतंत्र चुनाव चिन्ह की व्यवस्था। अब इन्होंने कहा भैया ये क्या होता है हमें नहीं पता, हम तो जनता के सेवक हैं, आप समझाओ टेक्निकल बातें। तो इन्होंने कहा कि स्वतंत्र चुनाव चिन्ह की ना एक लिस्ट होती है हमारे पास पूरे। तो उन्होंने कहा कि देखिए क्या लिस्ट होगा, किसी भी नए दल या निर्दलीय उम्मीदवार को इनमें से चुनाव चिन्ह आवंटित किया जाएगा।
तो इनको पूछा आप क्या हैं, दल हैं या निर्दलीय उम्मीदवार? अगर दल होगा तो दल बताएगा। इन्होंने कहा कि मैं निर्दलीय उम्मीदवार हूं, किसी दल ने देखिए मुझे टिकट दिया ही नहीं, लेकिन मुझे लगता है मैं योग्य हूं, जनता मुझसे प्यार करती है तो मैं इलेक्शन लड़ रहा हूं। तो इन्होंने कहा कि ठीक है, फिर आपको स्वतंत्र चुनाव चिन्ह की जो सूची हमारे पास है उसमें से आवंटित किया जाएगा और इसके लिए भी प्रक्रिया है, ऐसे नहीं मनमाना। प्रक्रिया क्या है? यदि कोई दल अपना चुनाव चिन्ह स्वयं निर्वाचन आयोग को प्रस्तावित करता है और यदि वह प्रतीक किसी अन्य दल का चुनाव चिन्ह नहीं है तो वह प्रतीक उस दल को आवंटित किया जा सकता है। एक मसला कि एक ये तो दल हो या निर्दलीय उम्मीदवार हो, अगर उनको कमल का फूल नहीं मान लीजिए मिल पाता है, जो कि नहीं मिल पाएगा क्योंकि बीजेपी राष्ट्रीय पार्टी उसके पास है, तो ये कहेगा कि देखिए मैं सोच के आया था कि मेरे पास ना फूल ही हो और कमल का फूल सोच के आया था, लेकिन ये कहे चलो कमल का फूल नहीं तो मैं अपने तरफ से एक नाम आपको सजेस्ट करना चाहता हूं, कोई दल हो या उम्मीदवार हो, तो ये कहेंगे चुनाव आयोग के द्वारा कहा जाएगा कि देखिए यदि आप ऐसा सजेस्ट करते हैं और वह हमारे मैच में नहीं है, यानी कि पहले से हमने किसी को नहीं दे रखा है और हमें लगेगा कि ये सूटेबल है तो हम आपको दे देंगे। तो उन्होंने कहा कि बताइए आप निर्दलीय उम्मीदवार हैं, आप बताइए कि आपको क्या रखना है। तो उन्होंने कहा कि हम तो फूल सोच के आए थे, अब कमल फूल नहीं तो गेंदा फूल ही सही, तो मुझे गेंदा फूल दे दीजिए चुनाव चिन्ह के रूप में। यदि किसी के पास गेंदा फूल पहले से नहीं है चुनाव चिन्ह, चाहे वो राष्ट्रीय पार्टी हो या क्षेत्रीय पार्टी हो या उससे पूर्व कोई भी पार्टी आई हो जिसको ये दिया गया हो या उस उनसे पूर्व कोई निर्दलीय उम्मीदवार को ना दिया गया हो, तो ये दे दिया जाएगा। अब इसमें दो बातें हैं, अगर दल को दिया जाता है चुनाव आयोग के द्वारा चुनाव चिन्ह, उसकी क्या प्रक्रिया है, और दूसरी प्रक्रिया है कि निर्दलीय उम्मीदवार को कैसे दिया जाता है। दो अलग अलग बातें हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं दल को लेकर के। तो पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों को चुनाव चिन्ह कैसे दिया जाएगा। आप कहेंगे कि आपने सीधे यहां से क्यों शुरू कर दिया कि पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल, ये इसका शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। तो आप कहेंगे कि आपने पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल से शुरुआत किया, आपने ये नहीं बताया कि मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि मान्यता प्राप्त जो राजनीतिक दल होगा, पॉलिटिकल पार्टी, इसके दो पार्ट हो जाएंगे। एक तो होगा राष्ट्रीय पार्टी, ठीक है, और दूसरी पार्टी हो जाएगी क्षेत्रीय पार्टी। अब जरा देखिए, क्षेत्रीय पार्टी और राष्ट्रीय पार्टी जो है वो तो मान्यता प्राप्त है, तो जाहिर सी बात है इनके पास जो है वह चुनाव चिन्ह पहले से रहेगा, इन्हें आवेदन करने की उस वक्त आवश्यकता नहीं है, इनके पास में यही स्थिति रहेगा, तो इनके पास तो ऑलरेडी है, और इनके पास जो है वह एकाधिकार पूरे देश भर में रहेगा।
और इनके पास जो है एकाधिकार उस राज्य के रहेगा जिस संबंधित राज्य में ये क्षेत्रीय पार्टी है। तो मामला समझ में आ गया, यानी कि दो चीजें तो ऑलरेडी है, तो अब तीसरा यही तो बच गया, ऐसी पार्टियाँ जो पंजीकृत तो है लेकिन वह गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल है। मान्यता कैसे मिलता है राजनीतिक दल को, कल वाले लेक्चर में मैंने बताया था, आप वो देख लीजिएगा, ठीक है, कि क्या क्या उसका प्रक्रिया होता है, कितने विधानसभा में, कितने लोकसभा में कितना वोटिंग परसेंटेज वगैरह लाना पड़ता है, कितना सीट शेयरिंग होता है, उसके आधार पर यह सब मिलता है, कल हमने चर्चा किया था। तो यहाँ पर हम सीधे चलते हैं, पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों को फिर किस तरह से चुनाव चिन्ह मिलेगा। इनको लड़ना है, चुनाव लड़ना है, हो सकता है इन्होंने पंजीकरण करवा लिया हो चुनाव आयोग के समक्ष और अभी तक कोई चुनाव लड़े नहीं हो, पहली बार लड़ने आए हो, ठीक है, या हो सकता है लड़े हो लेकिन हार गए हो, तो अलग बार फिर से, और इसलिए मान्यता नहीं मिला है तो फिर से चुनाव चिन्ह लेना पड़ेगा। तो इसके लिए कुछ प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया को समझ लीजिए। अच्छा, ये जो है ना आवेदन, जैसे यहाँ पर पहुँचे कि मुझे लेना है चुनाव चिन्ह, तो कहेंगे आवेदन दीजिए। तो पहले ये सब चीजें जो है वह अलग से देना पड़ता था। चुनाव चिन्ह जब आप लेते थे तो विवरण अलग से देना पड़ता था, लेकिन अब जब चुनाव चिन्ह लेंगे तो उस फॉर्म के साथ ही ये अटैच कर दिया गया है, ये विवरण साथ में देना पड़ता है उस पार्टी को। देखिए, सामान्य प्रतीक आवंटन की मांग करने वाले पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल एक विधिवत हस्ताक्षरित और नोटरीकृत घोषणा प्रस्तुत करते हैं। क्या क्या यहां पर देख लीजिए। आवेदन पार्टी के वर्तमान और अधिकृत प्राधिकारी द्वारा प्रस्तुत करना होगा। पार्टी ने पिछले तीन वित्तीय वर्षों के लिए योगदान रिपोर्ट और लेखा परीक्षित वार्षिक खाते उस राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी कार्यालय में जमा करा दिए हों जहाँ पार्टी का मुख्यालय है। मान लीजिए पार्टी का मुख्यालय बिहार में पड़ता है तो ये सारा कुछ कहाँ होगा, बिहार राज्य से संबंधित मुद्दा हो जाएगा। पार्टी ने उस राज्य के, उस राज्य का, तो किस राज्य का, अगर बिहार से संबंधित है तो बिहार, कर्नाटक से संबंधित है तो कर्नाटक, तो वहाँ के मुख्य निर्वाचन अधिकारी के कार्यालय में जहाँ पार्टी का मुख्यालय है, पिछले दो चुनावों के लिए पार्टी का चुनाव व्यय विवरण भी प्रस्तुत किया हो। और ये चीजें जैसा मैंने पहले कहा कि ये विवरण जो होता था चुनाव चिन्ह लेने के लिए वह अलग से देना पड़ता था। अब ये चीजें हैं, किसी भी पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल को यदि चुनाव चिन्ह चाहिए तो जो आवेदन करेंगे उस आवेदन के जो समान प्रतीक लेने के लिए आवेदन के प्रारूप में ही ये चीज शामिल कर दिया गया है, अलग से अब नहीं देने की आवश्यकता है। अब यहां पर चलते हैं कि ये तो हमने पार्टी की बात बता दी कि कोई दल बना करके गया है, लेकिन मैंने एक चीज और बताया था कि निर्दलीय उम्मीदवार, वो गेंदा फूल वाला याद कीजिए, वो तो गेंदा फूल लेना चाहते थे, निर्दलीय उम्मीदवार बन के गए थे। और निर्दलीय उम्मीदवार को फिर कैसे मिलेगा चुनाव चिन्ह? आप देखते होंगे बहुत सारे निर्दलीय उम्मीदवार लड़ रहे हैं। तो नामांकन पत्र दाखिल करते समय निर्वाचन आयोग द्वारा अधिसूचित मुक्त प्रतीकों की सूची में से वरीयता क्रम में तीन प्रतीकों के चयन की घोषणा कर दी होती है। यानी कि यहाँ पर देखिए तीन आपको दिया जाएगा। जिस वक्त आप नॉमिनेशन करेंगे ना, तो लिस्ट मैंने कहा था लिस्ट बताएँगे, देखेंगे मैच किया कि नहीं किया। अगर नहीं लगता है तो वहाँ पर क्या होगा कि ये निर्वाचन आयोग द्वारा जो स्वतंत्र प्रतीक है, सिंबल की लिस्ट है, उस लिस्ट में से वरीयता क्रम में तीन प्रतीकों की चयन की घोषणा करना पड़ेगा। उसके आधार पर वो मैच करके देखते हैं, अगर आपको मिल जाएगा तो उसमें से एक दे दिया जाएगा, नहीं तो ये खारिज भी हो सकता है। अन्य प्रावधान और समझ लीजिए, यदि क्षेत्रीय दल किसी दूसरे राज्य में अपने उम्मीदवार उतारती है, उस राज्य में वही चुनाव चिन्ह किसी अन्य दल को पहले से आवंटित है, तो दूसरे राज्य के क्षेत्रीय दल को दूसरा चुनाव चिन्ह आवंटित किया जाएगा। इसमें क्षेत्र से संबंध है। जैसे कि उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताता हूँ, झारखंड मुक्ति मोर्चा जो झारखंड की एक क्षेत्रीय पार्टी है, ये झारखंड की है ना। अब समझ लीजिए कि झारखंड में इसके पास जो है, ये देखिए झारखंड मुक्ति मोर्चा और इनका चुनाव चिन्ह है धनुष और तीर, ये है। अब एक उदाहरण सिमिलर लेकर के चलते हैं यहाँ पर शिवसेना का, ठीक है। तो शिवसेना जो एकनाथ शिंदे वाला गुट है, इसका चुनाव चिन्ह अगर आप देखेंगे तो ये भी ठीक है, ऐसे ही शिवसेना नाम लिखा हुआ है और ये धनुष और ये तीर है। अब मान लेते हैं शिवसेना को झारखंड में चुनाव लड़ना है, लोकसभा का चुनाव या झारखंड विधानसभा का चुनाव, तो ये चुनाव आयोग के पास पहुंचेगी कि मेरे पास तो पहले ही है तीर धनुष, मैं जाकर के बस लड़ना शुरू कर दूँगा। ये बोलेंगे नहीं, आप उस तीर धनुष से नहीं लड़ सकते। चुनाव आयोग कहेगी, बोलेंगे क्यों, आपने तो पहले से हमें दे रखा है और मैंने आपको बताया था कि ये तो क्षेत्रीय पार्टी है, मान्यता प्राप्त, ये लड़ सकती है, पर मैंने आपको कहा था उस राज्य में लड़ सकती है। दूसरे राज्य की यदि बात है और उस राज्य में पहले से ही ऐसा चुनाव चिन्ह है, तो फिर उस चुनाव चिन्ह पर किसका अधिकार होगा कि जो उस राज्य का की स्थानीय क्षेत्रीय पार्टी है, ये पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा, तो फिर इनको दूसरा चुनाव चिन्ह कुछ बदल के दे दिया जाएगा, उसी सिंबल पे नहीं लड़ सकते। वाइस वर्सा ऐसे समझ लीजिए, झारखंड मुक्ति मोर्चा है, महाराष्ट्र में इलेक्शन लड़ना चाह रही है तो और कहेगी मैं तीर धनुष के ही साथ लड़ूँगा, नहीं हो सकता है। यहाँ पर इनको बदल दिया जाएगा क्योंकि ये वहाँ की जो मान्यता प्राप्त क्षेत्रीय पार्टी है। मामला समझ में आ रहा है? यानी कि जो वहाँ के स्थानीय हैं, उसके उस राज्य के अकॉर्डिंग रजिस्टर्ड हैं, उनको प्राथमिकता चुनाव चिन्ह में दे दिया जाएगा। और हाँ, मैचिंग नहीं करेगा तो फिर आप लड़ लीजिए। जैसे कि तीर का देखिए, जो सिर्फ तीर है वो जदयू का, तो जदयू तीर पर ही लड़ लेती है दिल्ली में चुनाव, चूँकि दिल्ली की कोई क्षेत्रीय पार्टी नहीं है तीर में, तो ये समझना होगा आपको, इस आधार पर भी समझ लीजिए। अच्छा, अब चलते हैं, ये आपने समझ लीजिए। पशु अधिकार कार्यकर्ताओं के विरोध के बाद किसी भी राजनीतिक दल को पशु पक्षियों वाला चुनाव चिन्ह नहीं आवंटित किया जा सकता है। हालांकि कुछ दल में आपको दिखेगा जो पहले ही दे दिया गया था, किसी में शेर दिखेगा आपको, कुछ दिखेगा, तो ये पहले ही दे दिया गया था। लेकिन हाँ, ये समय के साथ है, मानवाधिकार के साथ पशु अधिकार की भी बात की गई और उसके बाद ये समझा गया, जैसे पशु अधिकार के लिए पेटा वगैरह जो एनजीओ वगैरह हैं ये लोग काम करते हैं, तो इन्होंने कहा कि आप ऐसा ना करें, ये ठीक नहीं होगा। तो चुनाव आयोग ने भी संवेदनशीलता दिखाई और अब पशु या पक्षी से संबंधित नहीं दिए जाते हैं इस तरह के। जो निर्जीव वस्तु होता है ना, तो निर्जीव वस्तु से संबंधित ही चुनाव चिन्ह दिया जा सकता है। जैसे कि तीर धनुष देख लीजिए, यह निर्जीव है, ये तो आकर के कुछ बोलने नहीं आएगा नहीं, तो इस तरह का ही चुनाव चिन्ह जो है वह आवंटित किया जाता है। अब चुनाव चिन्ह का विवाद भी कुछ होता है। चुनाव चिन्ह का विवाद देख लीजिए, जैसे कि आप जानते हैं कि ये शिवसेना गुट वाला मामला ही देखिए, एक तरफ उद्धव ठाकरे वाला, एक तरफ एकनाथ शिंदे वाला, उसमें भी चुनाव चिन्ह को लेकर के मामला फंस गया था। एनसीपी का देख लीजिए, शरद पवार और उनके भतीजे अजीत पवार के बीच में ये मुद्दा आया था। उसके बाद आप रामविलास पासवान वाला गुट में देख लीजिए, चिराग पासवान और उनके चाचा जो पशुपति पारस हैं, तो इन सब के बीच इस तरह के जो है झगड़े देखने को मिलता रहता है। तो उसके आधार पर चुनाव चिन्ह भी चाहेगा कोई व्यक्ति कि जो पहले से चुनाव चिन्ह है उनको मिल जाए, ठीक है। तो इसका विवाद फिर कैसे निपटारा होता है? ऐसा राजनीतिक दल जिसे राष्ट्रीय और क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा नहीं मिला है, ध्यान देना है, उसे चुनाव चिन्ह देने के बाद चुनाव आयोग वापस भी ले सकता है, ठीक है। जिसे राष्ट्रीय या क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा नहीं प्राप्त है, तो इस इलेक्शन में लड़ने के लिए हमने आपको गेंदा फूल दिया था चुनाव चिन्ह, इलेक्शन के बाद हम वापस आपसे ले लेंगे, अपने लिस्ट में उसे वापस लेंगे। वर्ष 2012 में केस स्टडी एक देखिए, उत्तर प्रदेश की नैतिक पार्टी, एक पार्टी का नाम था उत्तर प्रदेश में नैतिक पार्टी को चुनाव आयोग ने झाड़ू चुनाव चिन्ह दिया था। ध्यान देना है, अभी झाड़ू चुनाव चिन्ह किसका है? आम आदमी पार्टी का। इस समय आम आदमी पार्टी को स्टेट और नेशनल पार्टी का दर्जा नहीं मिला था, अभी तो है ही, अब तो आम आदमी पार्टी नेशनल पार्टी है और सबसे कम समय में नेशनल पार्टी बनने वाली ये पार्टी बन गई है। वर्ष 2012 विधानसभा चुनाव में नैतिक पार्टी 9 विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ी थी और सभी सीटों पर पार्टी को हार का सामना करना पड़ा था। उसके बाद जो है चुनाव आयोग ने ये सिंबल उनसे वापस भी ले लिया था। वर्ष 2014 लोकसभा चुनाव में नैतिक पार्टी इसी सिंबल पर चुनाव लड़ना चाहती थी, लेकिन चुनाव आयोग ने उससे ये सिंबल छीन लिया। क्यों छीन लिया? तो ध्यान देना है, आम आदमी पार्टी को ध्यान में रखना है। आम आदमी पार्टी ने वर्ष 2013 दिल्ली विधानसभा चुनाव में झाड़ू सिंबल के साथ 28 सीटों पर जीत दर्ज किया था। 28 सीट तब दर्ज हुआ था जब अरविंद केजरीवाल पहली बार मुख्यमंत्री बने थे, ठीक है। उनचास दिन तक ये सरकार चली थी और उनचास दिन की इस सरकार के बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। ये उस समय की बात है, ये पहली पहली बार मुख्यमंत्री। उसके बाद जब ये लड़ते हैं तो फिर 67 सीट आता है आउट ऑफ 70, तो ये वाला मामला बनता है, ठीक है। तो 28 सीटों पर जीत दर्ज कर लिया था और नैतिक पार्टी ने तो 9 सीट लड़ा, 9 हार गए थे। तो फिर ये सीट जो सिंबल है झाड़ू, ये आम आदमी पार्टी को उस समय तक मिल चुका था, इसीलिए ये सिंबल फिर नहीं दिया गया।
इसी वजह से चुनाव आयोग ने वर्ष 2014 लोकसभा चुनाव में झाड़ू सिंबल आम आदमी पार्टी को देने का फैसला किया और नैतिक पार्टी को यह सिंबल उस वक्त नहीं मिलता है। तो इस लेक्चर में देखिए हमने क्या समझा कि किस तरह से किसी पार्टी को चुनाव चिन्ह मिलता है। अब चुनाव चिन्ह मिलने की प्रक्रिया भी मैंने अलग-अलग बता दिया कि कोई दल बना करके जाते हैं, पार्टी बना करके, तो पार्टी को किस तरह से चुनाव चिन्ह मिलता है, उसके क्या प्रोसेस है, और निर्दलीय उम्मीदवार अगर कोई हैं तो उन्हें किस तरह से चुनाव चिन्ह मिलता है और किस तरह से उनका चुनाव चिन्ह वापस भी चुनाव आयोग ले लेती है। राष्ट्रीय पार्टी और क्षेत्रीय पार्टी, मान्यता प्राप्त पार्टी है तो उनको चुनाव चिन्ह कैसे मिलता है। तो मैं समझता हूं कि इस लेक्चर में आप इस बातों को पूरी तरह से समझ गए होंगे। आप में से कोई भी इलेक्शन लड़ना चाहे पार्टी बना करके या निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में, तो इस लेक्चर को अच्छे से देख लीजिए, चुनाव चिन्ह लेने में आपको काम आएगा। आप इस लेक्चर से कितना समझ पाते हैं, आपको कितना लाभ मिला चुनावी स्थिति को समझने में, देश में लोकसभा चुनाव जो चल रहा है उसे समझने में हमारा कार्यक्रम आपको कितना मदद दे रहा है, किसी और टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, ये सारे बातें आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। आज के इस लेक्चर में इतना ही। अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.